अगर स्केल से लाइनें खिंची हुई नहीं मिली तो I cut down your homework, पूरा का पूरा होमवर्क मैं काट दूँगा, दोबारा करना पड़ेगा, ठीक है ना। डे वन से अपन को ये हैबिट डालनी है, because अपन को ऐसे करके आना है, आपको स्केल से ही फॉर्मेट्स बनाने हैं। I will suggest कि पेंसिल से बनाओ, लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं सर मैं स्केल से बना लूँगा बट पेन से बनाऊँगा, तो आप पेन से भी बना सकते हो, बट बनने स्केल से चाहिए, ठीक है ना। और हर चीज हमें डे वन से फॉर्मेट के अंदर करनी है। जैसी आदत डालोगे बेटा वैसी आदत डल जाएगी, ठीक है ना। अगर अभी आप आदत नहीं डालोगे, आप सोचोगे कि नहीं सीधा बोर्ड में जाके मैं अच्छा फॉर्मेट बना लूँगा, ट्रस्ट मी नहीं बनेगा। और अगर वहाँ जाके बनाओगे तो बहुत ज्यादा टाइम लगेगा। अंडरस्टूड? समझ में? तो डे वन से ही आदत डालनी है, क्लियर? और मैं जब तक थोड़ा सा इस मामले में स्ट्रिक्ट नहीं होऊँगा तो ये आदत डलेगी नहीं। अगर मैंने तुम्हारी कॉपी देखी और उसमें मुझे नहीं मिला, फॉर्मेट नहीं मिला या स्केल से खिंचा हुआ फॉर्मेट नहीं मिला, तो मैं होमवर्क कट कर दूँगा, मैं चेक ही नहीं करूँगा तुमने क्या किया क्या नहीं किया। Is that clear? Done. तो सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि प्रॉपर फॉर्मेट क्वेश्चंस करने हैं सारे के सारे, जैसा फॉर्मेट सिखाया है वही फॉर्मेट आपको फॉलो करना है। प्रॉफिट टू बी डिस्ट्रीब्यूटेड, इसको नेट प्रॉफिट बोलते हैं बेटा, यहाँ नहीं आएगा। प्रॉफिट टू बी डिस्ट्रीब्यूटेड तो नीचे आता है पीएनएल एप्रोप्रिएशन में, यहाँ नेट प्रॉफिट आएगा। पीएनएल में जो हमारा फाइनल प्रॉफिट होता है वो प्रॉफिट जिसको हम पीएनएल से उठाकर कहाँ लेकर जाते हैं, पीएनएल एप्रोप्रिएशन में लेके जाते हैं, उस प्रॉफिट को नेट प्रॉफिट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नेट प्रॉफिट, ठीक है ना। तो उसको नेट प्रॉफिट ही लिखना है आपको हमेशा। फिर वहाँ से उठा के उसको पीएनएल एप्रोप्रिएशन में लाना है और उसके बाद एप्रोप्रिएशन में फिर आगे सब आपको पता ही है, ठीक है ना। <clears throat> हाँ, आपने पीएनएल में बेटा लॉस कैसे हो गया? लॉस डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए कौन सा अकाउंट बनाते हैं? प्रॉफिट या लॉस को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए हम कौन सा अकाउंट बनाते हैं? पीएनएल एप्रोप्रिएशन। तो आपने पीएनएल में लॉस डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, this is wrong, गलत, ये सही प्रेजेंटेशन नहीं है। प्रॉफिट एंड लॉस, हाँ बेटा अभी ले रहा हूँ। पीएनएल के अंदर आपको प्रॉफिट एंड लॉस कैलकुलेट करना है, क्लियर? उसके डिस्ट्रीब्यूट उसको कहाँ करना है? पीएनएल एप्रोप्रिएशन। एप्रोप्रिएशन का मीनिंग मैंने क्या बताया था आपको? बांटना। Profit and loss appropriation, account का नाम ही प्रॉफिट एंड लॉस बांटना, क्लियर? तो वो वहीं बटेगा बेटा, कोई बात नहीं। होमवर्क किया? फॉर्मेट के साथ नहीं किया, ठीक है, कोई बात नहीं। आज के, अभी तक मैंने बोला नहीं था तो आज के लिए माफ है, आइंदा ध्यान रखना है, क्योंकि पता है डे वन से जो आदत डालना है वो डल जाएगी और आपकी स्पीड भी बन जाएगी फॉर्मेट बनाने की, क्वेश्चन करने की, तो आपको फॉर्मेट से ही करना है क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं। चलो जी स्टार्ट करते हैं फटाफट डाउट सेशन के साथ। जिसके भी डाउट्स हैं फटाफट मेरे को क्वेश्चन नंबर बताओ कि सर इस क्वेश्चन में फंस गए, इस एंड में फंस गए। पहले अपन डाउट्स क्लियर करेंगे फिर अपन आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए जी, क्वेश्चन नाइन में डाउट है? हाँ जी, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फोर्टीन से पहले कोई डाउट बेटा? कोई डाउट नहीं है, आई श्योर? ठीक है जी, आपने कोई क्वेश्चंस किए? मैंने वीडियो में बोला तो था होमवर्क के लिए, नहीं किए? ठीक है, that's fine. हाँ जी, कोई डाउट? वैदेही बताओ।
एक मिनट लिख लेते हैं जी। इलस्ट्रेशन 8 और क्वेश्चन 14, क्वेश्चन 14 तो सेम ही है जी, दो जगह आ गया डाउट, तो 14 तो हो गया इंपॉर्टेंट। हाँ जी, और बताइए, क्वेश्चन आपका 9 था, क्वेश्चन 9 था कि इलस्ट्रेशन 9 था? क्वेश्चन 9 है, क्वेश्चन में 9 भी आ गया। हाँ जी, हाँ जी, इलस्ट्रेशन, अच्छा प्रैक्टिकल 8th 12th, ठीक है समझ गया मैं, सारा होमवर्क करवाना है मेरे को। हाँ जी, नाइन, 19 20 दिया ही नहीं था बेटा होमवर्क। अच्छा कर लिया आपने, ठीक है, दैट्स फाइन, वो छोड़ दो वो, क्योंकि आज मैं होमवर्क दूंगा तो बच्चों का नेक्स्ट क्लास तक डाउट आएगा, या फिर आफ्टर क्लास टाइम मिलेगा तब अपन बैठ के डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। हाँ, 14 तक मेरे को बताओ, और कोई होमवर्क और कोई डाउट मतलब किसी क्वेश्चन में 14th में? ठीक है जी, शाबाश, 14th में, अच्छा 14 लिखा हुआ है, सॉरी आकाश। चलिए जी, और कोई क्वेश्चन रह गया है 12 तक, तो 14 तक नहीं है? चलो फटाफट एक एक करके शुरू करते हैं, जल्दी से इनको निपटाएं, अगला टॉपिक भी करना है हमको, ठीक है जी। चलिए 8, 8, 9, 12, 14, ठीक है जी। चलिए जी, इलस्ट्रेशन 8 पे आ जाइए फटाफट, जल्दी जल्दी, क्विक क्विक, इलस्ट्रेशन 8 पर आ जाओ फटाफट। पहले इलस्ट्रेशन 8 डिस्कस कर रहे हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं जी। <clears throat> पहले इलस्ट्रेशन खत्म करेंगे, फिर प्रैक्टिकल्स में आ जाएंगे। Illustration 8, हम्म, page number 1.11, triple one, one point one one पे आ जाओ। इलस्ट्रेशन 8 क्वेश्चंस किए दर्श? लग, लग तो नहीं रहा चेहरा देख के। सारा होमवर्क किया है? कितना किया है? हुआ नहीं की बात अलग है, अटेम्प्ट कितना किया है? हुआ नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, अटेम्प्ट सारे किए हैं, ठीक है, दैट्स फाइन। कौन कौन से नहीं हुए? कौन सा नहीं हुआ? सिक्स्थ नहीं हुआ, सिक्स्थ होमवर्क था, सिक्स्थ इलस्ट्रेशन प्रैक्टिकल सिक्स्थ तो होमवर्क ही नहीं था आई गेस, था, ठीक है, सिक्स नहीं हुआ। और क्वेश्चन नंबर 10 नहीं हुआ, हाँ जी, सिक्स नहीं हुआ और टेंथ नहीं हुआ प्रैक्टिकल का। इलस्ट्रेशंस डन है सारी, हाँ ठीक है जी। इलस्ट्रेशन 8 पे आ जाइए प्लीज, इलस्ट्रेशन 8 पे चलिए जी, इलस्ट्रेशन 8 पे शुरू करें, चलो जी, मैं चलिए जी फाइनली पढ़ाई शुरू कर रहे हैं। Illustration 8, Arun and Raman are partner sharing profits equally. दे रखा है कि प्रॉफिट्स इक्वली शेयर कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। Raman has given his property on rent to the firm on 1 April 2022 at a monthly rent of 5000। उसने मंथली रेंट 5000 रुपए के हिसाब से उसने प्रॉपर्टी दी है अपनी। अब आप मुझे बताइए, अगर कोई पार्टनर प्रॉपर्टी दे रहा है और बोल रहा है कि मैं रेंट लूंगा, दैट मींस उसने ये प्रॉपर्टी एज कैपिटल तो नहीं दी है। ये मैंने लास्ट क्लास में बताया था, बिकॉज वो चाहता तो प्रॉपर्टी, बिल्डिंग, लैंड, कोई भी चीज वो एज कैपिटल भी तो बिजनेस को दे सकता था ना। एंट्री क्या हो जाती, लैंड अकाउंट डेबिट या ऑफिस अकाउंट डेबिट या building account debit to capital, और ऑन हो जाता, कैपिटल में एड ऑन हो जाता, उसको ज्यादा इंटरेस्ट मिलता, रेंट की रिक्वायरमेंट ही नहीं रहती। I hope I am making sense, clear है सबको, समझ में आ रहा है? हाँ, तो यहाँ पर अगर वो बिल्डिंग देकर आपसे रेंट ले रहा है, that means he is behaving like an insider और आउटसाइडर, आउटसाइडर। तो यहाँ पर बेटा रेंट जो है वो कहाँ जाएगा? पीएनएल में जाएगा, प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा। रेंट जो है वो चार्ज है, देना ही देना पड़ेगा, कोई भी सिचुएशन हो, चाहे प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो। और कहाँ पर शिफ्ट करेंगे उसको? पीएनएल में शिफ्ट करेंगे। I hope I am clear, done है जी, सबको समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं। तो 5000 का मंथली रेंट है और 1 अप्रैल से ही उसने भाड़े पे चढ़ा दिया, यानी कि आपको पूरे साल का रेंट देना है। अप्रैल में अगर दे दिया था तो अप्रैल से मार्च 12 के 12 महीने का रेंट जाएगा, तो 12 टू 5 60,000 रुपीज का एनुअल रेंट हो गया। I hope I am clear ji, okay. <clears throat> The firm paid him rent from April 23 to February. Firm, firm ने अप्रैल से फरवरी का उसको पे भी कर दिया, मतलब ये वाली एंट्री कैश या बैंक में करनी पड़ेगी, क्योंकि बोला ना पे कर दिया। हाँ, अगर पे नहीं किया होता तो आउटस्टैंडिंग में जाता, लेकिन पे कर दिया तो फरवरी तक का तो हमने, हमें कैश में एंट्री करनी है। अब मंथ्स अगर काउंट करें तो 12 मंथ्स होते हैं मार्च तक, मार्च का ही छोड़ना है, फरवरी तक काउंट करना है तो 11 मंथ्स, यानी कि हमने 11 मंथ्स का रेंट पे कर दिया। तो 11 इंटू 5, 55 ही हैव पेड ऑलरेडी, 5000 में भी पेड नहीं होगा। आगे पढ़ लेते हैं क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है। बाय चेक ऑन 1 मार्च, ठीक है, 1 मार्च को हमने पेमेंट किया चेक से। Uh, rent for the month of March was yet to be paid, अभी देना है, दिया नहीं है, बकाया है। तो ये तो बहुत सिंपल एंट्री है। देखो फर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचिए, बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचिए, जो रेंट देना है, खर्चा की इनकम, खर्चा की इनकम, एक्सपेंस, खर्चा, सारे खर्चे क्या होते हैं? डेबिट। शाबाश। तो अपन क्या लिखेंगे? Rent account debit, rent debit हो गया बेटा। और टू बैंक, क्योंकि हमने चेक से पेमेंट की है, ठीक है ना, लेकिन ये जो बैंक की पेमेंट है ये ओनली 11 मंथ्स की है। कितनी है बेटा? 11 मंथ्स, यानी कि 11 इंटू 5000, यानी कि 55,000 की हमने पेमेंट की है। I hope I am clear. तो यहां पर आ गया जी 55,000, ये डन है, ये क्लियर है। इसके बाद एक महीने का रेंट ऐसा है जो हमने पे ही नहीं किया। एक्चुअल हमारा खर्चा कितना बेटा? 60,000 है। एक्चुअल खर्चा तो 60,000 है ना, और ये मैंने कैसे निकाला एक्चुअल खर्चा? ये मेरा साल भर का खर्चा है, 12 महीने इंटू 5,000। कोई दिक्कत? तो जो 5,000 हमने नहीं दिया उसके लिए हम एंट्री बनाते हैं आउटस्टैंडिंग रेंट। अगर आप ईमानदारी से बात करो तो ये 12वीं का है ही नहीं, सब 11वीं में आप करके आए हो। ऐसी एंट्रीज हमने 11th class में की है, ठीक है। तो यहां पर कितना है बेटा? 5,000 अभी भी हमारा आउटस्टैंडिंग है। ये एंट्री क्लियर है सबको? इस एंट्री में कोई दिक्कत? हाँ, ये साल भर का रेंट, ये मैंने इलेवेंथ, अ, सॉरी फरवरी तक का रेंट हमने क्या कर दिया है? पे कर दिया है, क्लियर। और ये आउटस्टैंडिंग रेंट 5,000 का जो हमने पे नहीं किया है, ये मार्च का रेंट है, ठीक है ना, डन। इसके बाद अगली एंट्री क्या होगी? इस जो रेंट अकाउंट है, ये, ये जो हमारे खर्चे का अकाउंट है, क्योंकि ये हम आउटसाइडर को दे रहे हैं और चार्ज है, ये कहां जाएगा? पीएनएल में। तो डेबिट नेचर की चीज को पीएनएल में लेकर जा रहे हैं, दैट मींस पीएनएल क्या होगा? डेबिट होगा। तो अगली एंट्री बनेगी पीएनएल अकाउंट डेबिट 60,000, और रेंट क्योंकि खाली कर रहे हैं तो यहां पर हो जाएगा टू रेंट 60,000। फटाफट आंसर में देखो यही एंट्रीज हैं क्या? किस बच्चे को ट्रबल थी इसमें? क्वेश्चन नंबर 6 में किसको ट्रबल थी? प्लीज लेट मी नो। हाँ जी, क्लियर हो गया? क्या ट्रबल था मेरे को बताओ जरा, क्या चीज समझ नहीं आ रही थी? मैंने जो कंबाइन एंट्री की है इन्होंने वो दो की है, दैट्स फाइन, आप दो भी कर सकते हो। अगर मैं 1 मार्च, चलिए ठीक है, मैं आपको चाहते हो तो मैं वैसे भी करके दिखा देता हूं, कोई इशू नहीं है। आप ये कंबाइन करोगे तब भी बिल्कुल सही है बेटा, और आप अगर एंट्री अलग-अलग करोगे तब भी बिल्कुल सही है, कोई इशू नहीं है। वैसे अगर क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में देखें तो जो बुक में किया हुआ है वो ज्यादा बेहतर है। रीजन बीइंग अकाउंटिंग तो आप डेली बेसिस पे करते हो। जब आप 1 मार्च को, ध्यान से सुनिएगा, जब आप 1 मार्च को फरवरी तक का रेंट दे देंगे उस दिन तो आप केवल यही एंट्री करेंगे ना, रेंट अकाउंट डेबिट, भाई आज तक का रेंट कितना ड्यू हुआ हमारा 55, और हमने आज तक का पे कितना कर दिया 55। ठीक है जी, ये एंट्री हो जाएगी हमारी 1 मार्च को। क्लियर? क्योंकि 1 मार्च को फरवरी तक का ही तो ड्यू होगा, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? फिर मार्च का ड्यू होगा 31 मार्च को, by the end of the year. तो आप 31 मार्च को एक और एंट्री करेंगे कि भैया इस महीने का रेंट और ड्यू हो गया है, इस महीने का रेंट भी फिर से ड्यू हो गया, हमने 5000 का खर्चा और कर दिया है, लेकिन ये खर्चा हमने पे नहीं किया है। तो जब पे नहीं किया है तो आउटस्टैंडिंग रेंट में कितना चला जाएगा बेटा? 5000। इन दोनों को क्लब करोगे तो वापस वही एंट्री बन जाएगी जो अपन ने बनाई थी in the first place. Clear? That's completely fine. Conceptually आपको क्लियर होना चाहिए कि एंट्री क्या हुई है। डन। और अल्टीमेटली ये दोनों रेंट जो है मिलाकर शिफ्ट हो जाएंगे कहां पर? पीएनएल के अंदर। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? हाँ क्लियर है? तो दो एंट्री तीन एंट्री क्लियर हो गया वैसे ही बिल्कुल। चलिए जी डन। अगला क्वेश्चन बताइए जी। इलस्ट्रेशन में तो बस एक यही डाउट था, इलस्ट्रेशन में तो यही डाउट था, और तो किसी को कोई डाउट नहीं इलस्ट्रेशन में? प्लीज कोई भी डाउट हो बता कि जी ये डाउट है, अब क्लियर कर लो उसको। चलिए जी प्रैक्टिकल में आ जाइए। प्रैक्टिकल आई गेस पहला पहला आठवां था, लेकिन फिर दर्श ने बोला कि छठे में भी डाउट है, तो सिक्स से शुरू करते हैं। आइए जी प्रैक्टिकल 6 देखिए फटाफट, <clears throat> और पेज नंबर बता दो अगर पता लग गया तुम्हें तो। One point, one point eight seven पे आ जाइए जी। चलिए जी बढ़िया, थैंक यू। 1.87 पे क्वेश्चन नंबर 6।
ओके, सिक्स क्वेश्चन तो it seems to be very easy, but मैं फिर भी पढ़ देता हूं, फटाफट सुन लीजिए। दर्श आप भी सुन लो बेटा, आप ही का X and Y partner sharing profit and loss in the ratio of 2 3, उनकी कैपिटल्स दे रखी है बेटा 2 लाख और 3 लाख। 1 अक्टूबर को एक्स और वाई दोनों ने ही लोन दिया है बेटा को, पार्टनर्स ने लोन फर्म को दिया है। हमने लास्ट क्लास में ही ये टॉपिक क्लियर किया था कि दो तरह की ट्रांजैक्शंस हो सकती हैं कि पार्टनर को लोन दे पहली ट्रांजैक्शन, और दूसरी पार्टनर फर्म से लोन ले। कम क्लियर है? जो इंटरेस्ट है वो कौन से वाले इंटरेस्ट के बारे में एक्ट कि जब पार्टनर फर्म को लोन देगा और डीड में लिखा होगा तब भी की रेट से आपको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। किसको? पार्टनर्स को, बिजनेस को पे करना पड़ेगा पार्टनर को। लेकिन जो दूसरी वाली ट्रांजैक्शन है जिसके अंदर फर्म जो है वो पार्टनर को लोन दे रहा है, क्लियर? फर्म किसको लोन दे रहा है? पार्टनर को लोन दे रहा है, क्लियर? पार्टनर को लोन मिल रहा है, तो यहां पर पार्टनर को इंटरेस्ट पे करना होता है। लेकिन इसके बारे में कोई इंटरेस्ट रेट पार्टनरशिप एक्ट में नहीं लिखा हुआ। लग सकता है, अगर आपको लगाना है तो you have to write it in deed, आपको डीड में लिखना पड़ेगा। अगर डीड नहीं है उसके बारे में तो फिर पार्टनर को एक भी रुपया देना पड़ेगा फर्म को। I hope I am clear, है ना? क्योंकि उसके बारे में एक्ट के अंदर कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, ठीक है ना? ठीक है जी। लेकिन यहां पर कौन सा वाला केस है कि पार्टनर ने फर्म को दिया है, तो इसके बारे में तो एक्ट में लिखा हुआ है, तो हम देख लेते हैं। चलिए जी, फट show the distribution of profit. ठीक है जी, इनमें प्रॉफिट लॉस का डिस्ट्रीब्यूशन दिखाना है। नीचे तीन चार केस, केस नंबर 1 जहां पे प्रॉफिट्स, सॉरी इंटरेस्ट से पहले हमारे पास कितना प्रॉफिट है, 21,000 का प्रॉफिट है। तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, लोन के अमाउंट पे इंटरेस्ट कैलकुलेट करना पड़ेगा। 1 अक्टूबर को लोन दिया बेटा, तो इंटरेस्ट का कैलकुलेशन अक्टूबर से शुरू होगा कि अप्रैल से? अक्टूबर से। ऑब्वियसली जिस दिन से अपन कोई चीज भाड़े पे लेते हैं उसी दिन से रेंट देना शुरू करते हैं ना, तो जिस इंटरेस्ट मिलना शुरू होगा तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, 6 महीने का इंटरेस्ट कैलकुलेट दोनों का ही अमाउंट पता है और क्वेश्चन कहीं पर भी इंटरेस्ट रेट गिवन नहीं है, तो मतलब डीड में नहीं लिखी, डीड में नहीं लिखी तो अपन कहां जाएंगे, एक्ट में। में इस तरह की ट्रांजैक्शन बता रखा है, पता ना। क्लियर, समझ में आ गया क्या प्रोसीजर है, थॉट प्रोसेस क्या है? चलिए जी, तो 6% की रेट से प्रॉफिट निकाल लेते हैं। 80,000 पे आएगा जी हमारा 6% की रेट से, 6% और फॉर 6 मंथ्स कितना आएगा, 24,000। बिल्कुल सही जवाब, सॉरी 2400, सॉरी सॉरी सॉरी, बिल्कुल सही है 2400। और दूसरा अमाउंट कौन सा है जी, 40,000, तो इसका हाफ ही कर लो क्योंकि रेट भी सेम है और पीरियड भी सेम है, तो अमाउंट आधी है तो इसका आधा हो जाएगा बेटा 1200, यानी कि इसको 2400 और इसको 1200 मिलाकर कितना देना है, 3600 का इंटरेस्ट देना है। पहले केस में हमारे पास 21,000 का प्रॉफिट है, पीएनएल बनाएंगे, क्रेडिट में लिखेंगे। मैं एक पार्ट करके दिखा दूं दर्श, बाकी मेरे ख्याल से या कोई पर्टिकुलर स्पेसिफिक पार्ट में दिक्कत है?
कोई स्पेसिफिक पार्ट में दिक्कत नहीं है, ठीक है जी। तो यहाँ देखिए पीएनएल के अंदर जब मैं पीएनएल बनाऊँगा बेटा, तो मैं क्योंकि मेरे पास केस वन में प्रॉफिट दिया हुआ है तो मैं किस साइड से शुरू करूँगा? क्रेडिट साइड से, क्योंकि ओपनिंग बैलेंस है, सही जगह पे जाएगा। बाय नेट प्रॉफिट इक्कीस हजार का मेरे पास प्रॉफिट है, यहाँ लिखेंगे हम टू इंटरेस्ट ऑन लोन। कौन कौन से बंदे हैं? एक्स और वाई। एक्स वाई, एक्स का कितना है जी? वाई का है बारह सौ, बाहर आ जाएगा छत्तीस सौ, ठीक है। इसके बाद जो बचेगा, क्या बचेगा? नेट प्रॉफिट। क्या बचेगा? डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट नहीं, ये डिस्ट्रीब्यूटेबल प्रॉफिट नहीं होता है। क्लियर? पीएनएल में अल्टीमेटली लास्ट में क्या बचता है? या तो नेट प्रॉफिट या net loss. I hope I am clear. तो इक्कीस हजार में से छत्तीस सौ जाएँगे, कितने बचे? बारह, छह सौ गए, सत्रह हजार चार सौ। ये सत्रह हजार चार सौ आप उठाकर कहाँ लेकर जाएँगे? पीएनएल एप्रोप्रिएशन में जाएगा इस तरफ। अब देखो ये है प्रॉफिट, लेकिन लिखा कौन सी तरफ हुआ है? डेबिट, लेकिन है किस नेचर का? क्रेडिट नेचर का है, ठीक है ना, क्योंकि इसी इक्कीस हजार में से छत्तीस सौ कट के बाकी बचा है ना, तो इक्कीस सौ के नेचर का ही सत्रह चार सौ है, लेकिन बैलेंसिंग करने के लिए यहाँ लिखा है। नेक्स्ट अकाउंट में जब जाएँगे, ओपनिंग बैलेंस हमेशा अपनी करेक्ट साइड पे जाता है। पीएनएल एप्रोप्रिएशन में जाओगे तो इसको यहाँ लेकर जाओगे सत्रह चार सौ, और उसके बाद जैसा डीड में बोला है वैसा डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, क्योंकि क्वेश्चन में कोई डीड नहीं दी गई है, ठीक है ना, तो सीधा सीधा इसको जो इनका पीएसआर दे रखा है two is to three, two is to three में इस प्रॉफिट को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाएगा। डन दर्श, क्लियर है बेटा? अब अगले, अगले एक्ट जो, अ, केस है उसमें चेंजेस कुछ नहीं है, उसमें प्रॉफिट जो है वो केवल तीन हजार का है, तो हम यहाँ पर कितने से शुरू करेंगे? तीन हजार। इंटरेस्ट तो चार्ज है, प्रॉफिट हो चाहे नहीं हो, चार्ज का मतलब ये होता है irrespective of profit and loss, आपको देना ही देना पड़ेगा। तीन हजार होने के बावजूद यहाँ छत्तीस सौ की पेमेंट करोगे, छह सौ का लॉस आएगा, लॉस को यहाँ लेकर आओगे, डिस्ट्रीब्यूट कर दोगे। समझ में आया? ये केस नंबर टू हो गया। केस नंबर थ्री बेटा, प्रॉफिट बिफोर इंटरेस्ट जो है वो पाँच हजार है, तो यहाँ पर पाँच हजार आएगा, पाँच हजार में से छत्तीस सौ कटेगा, कितना बचेगा? चौदह सौ बचेगा। चौदह सौ को उठा के यहाँ लाएँगे, फिर डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। समझ में आ रहा है? प्रोसेस सेम है, आपको बस ये देखना है कि क्या दे रखा है। और लास्ट में दे रखा है बेटा कि लॉस पहले से ही लॉस है, इंटरेस्ट से पहले में क्या है बेटा? लॉस। तो लास्ट का केस है वो भी थोड़ा सा स्पेशल है, वो शुरुआत यहाँ से होगी कि यहाँ से होगी? यहाँ से होगी, डेबिट साइड से होगी। शाबाश, ठीक है ना, शुक्र है तूने ये नहीं बोला कि इधर वाली साइड से होगी। इस साइड का नाम क्या है? डेबिट साइड। शाबाश। तो डेबिट साइड से शुरू करेंगे बिकॉज ऑलरेडी लॉस है। पीएनएल जब हम ओपन कर रहे हैं तो लॉस के साथ ओपन कर रहे हैं, तो ओपनिंग बैलेंस हमेशा करेक्ट साइड पे जाता है। लॉस का नेचर होता है डेबिट, डेबिट से शुरू करेंगे, चौदह सौ लिखेंगे। लॉस होने के बावजूद कितनी पेमेंट करनी पड़ेगी? छत्तीस सौ की पेमेंट आपको करनी पड़ेगी। फिर भी आप इंटरेस्ट पे करोगे छत्तीस सौ का, तो टोटल लॉस बिकम्स चौदह सौ प्लस छत्तीस सौ, टोटल लॉस कितना हो जाएगा? पाँच हजार का। यहाँ पर आएगा बाय नेट लॉस पाँच हजार, फिर पाँच हजार के लॉस को उठा के यहाँ लाएँगे और उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे पार्टनर्स में। आया समझ में कि नहीं आया? बोलो, पक्का क्लियर है? शाबाश।
करना है अभी क्वेश्चन, ठीक है ना? ये नहीं कि होमवर्क हो गया, क्लास हो गई, डिस्कशन हो गया तो अब करना नहीं है। करेगा नहीं तो होगा नहीं, भूल जाओगे सब। डन है जी। एट्थ पे आ जाते हैं, सिक्स के बाद एट्थ डाउट था जी। शुरू करें पढ़ना, फटाफट सुनिए। Bat and ball are partners sharing the profits in the ratio 2-3 with capitals एक बीस साठ रिस्पेक्टिवली। कैपिटल कितनी दे रखी है? एक बीस और हजार। आगे बढ़ते हैं। On 1 October 2022 Bat and Ball gave loans of rupees two forty, two lakh forty thousand and one lakh twenty thousand respectively to the firm. दोनों पार्टनर्स ने फर्म को लोन दिया है, तो क्या इसी ट्रांजैक्शन के बारे में एक्ट में लिखा हुआ है क्या? हाँ जी, इसी के बारे में लिखा हुआ है कि जब भी पार्टनर फर्म को लोन देगा, अगर आपने डीड में रेट ऑफ इंटरेस्ट डिसाइड किया है, वेल एंड गुड, कोई दिक्कत नहीं है, वही फॉलो होगा। अगर डीड में नहीं लिखा तो एक्ट बोलता है सिक्स परसेंट पर एनम के हिसाब से फर्म को, पार्टनर्स को इंटरेस्ट देना पड़ेगा। इज दैट क्लियर? शाबाश, आगे बढ़ते हैं जी। Bat had allowed the firm to use his property for business for a monthly rent of 5000. अब देखो यहां पर मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज भी बताता हूं। Bat had allowed the firm, Bat ने फर्म को अलाउ किया है कि फर्म उसकी प्रॉपर्टी यूज कर सकती है, ठीक है ना। अगेन ऑन अ रेंट, आउटसाइडर की तरह, आउटसाइडर की तरह ये रेंट चार्ज है कि अप्रोप्रिएशन चार्ज? पीएनएल में जाएगा कि पीएनएल अप्रोप्रिएशन में? पीएनएल में, खटाखट सब कुछ, ठीक है जी, डन, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। मंथली रेंट दिया हुआ है 5000, लेकिन ये नहीं बता रखा कि इसने किस डेट को हमें प्रॉपर्टी दी है। आप देखो ध्यान से, दे रखा है कि किस डेट से प्रॉपर्टी रेंट पे दी है, तो हम क्या फर्स्ट अप्रैल, पूरा साल मेंशन की होती तो अपन वहीं से चलते, लेकिन नहीं मेंशन कर रखी तो फिर पूरा साल। आगे बढ़े, ओके, लॉस दे रखा, इस लॉस हो गया बिफोर रेंट एंड इंटरेस्ट, अभी रेंट इंटरेस्ट दिया नहीं है, उससे पहले ही हमें लगभग लगभग 9000 रुपए का लॉस हो गया है। तो बता रहे कि जी डिस्ट्रीब्यूशन करके दिखाओ, बहुत आसान है। लॉस से शुरू करेंगे। अच्छा मेरे को बताओ क्वेश्चन शुरू कहां से होगा, पीएनएल अप्रोप्रिएशन की पीएनएल से? पीएनएल से। रीजन बीइंग कि सर दो दो चार्ज अभी बकाया है, अभी चार्ज दिए ही नहीं है, ना रेंट दिया है ना इंटरेस्ट दिया है, तो वो दोनों चार्ज कहां देकर दिखाओगे? पीएनएल अप्रोप्रिएशन में, पीएनएल के अंदर पीएनएल बनाएंगे, क्योंकि लॉस है क्वेश्चन में डेबिट से करेंगे, ठीक है। किसका डाउट है ये? एट्थ क्वेश्चन, वर्षा? अरे कोई बात नहीं, मैंने इस हिसाब से नहीं पूछा कि हाँ इतना बेकार डाउट कौन लेकर आया। <laughs> डोंट वरी, मैंने इसलिए नहीं पूछा, मैं सिर्फ इसलिए पूछ रहा हूं ताकि जिसका डाउट है उसकी तरफ देखकर थोड़ा सा हम कर रहे हैं, जिसका भी डाउट है, ठीक है ना। Don't be ashamed of your doubts, कोई दिक्कत नहीं है, डाउट किसी को भी आ सकता है, पहली बार ही तो पढ़ रहे हो, क्या बड़ी बात है। जब छोटे थे तो स्टार्टिंग में दो प्लस दो चार होता ही समझ में आता था तुम्हें, इसमें भी डाउट होता था, है ना, लेकिन अब वो चीज क्लियर है। तो डाउट से ऐसा करने की जरूरत नहीं कि अरे मैं कैसे बोलूं मेरा डाउट है, कंप्लीटली फाइन, ठीक है ना। आपको अपने करना चाहिए कि हाँ जी सर मैंने किया। अच्छी बात है कि तुमने किया घर जाके, I am proud of that. Clear कि आपने घर गए और आपने क्वेश्चन डन। चलिए जी, तो पीएनएल से स्टार्ट करेंगे और क्योंकि क्वेश्चन से शुरू करेंगे डेबिट से, वेरी नाइस। तो यहां लिखेंगे जी टू।
नेट लॉस, ब्रैकेट में लिखना चाहते हो तो लिख भी सकते हैं बैलेंस बीडी, ये हमारा स्टार्टिंग बैलेंस है, ठीक है ना, बैलेंस बीडी, और क्लोजिंग के लिए अपन लिखते हैं बैलेंस सीडी। वेरी नाइस। चलिए जी, यहाँ कितना 9000 दिया हुआ बेटा, डिस्पाइट ऑफ लॉस, आपको लॉस है चाहे फिर भी आपको चार्जेस तो पे करने पड़ेंगे, तो you need to pay rent as well as interest on loan. मैं ठीक बोल रहा हूं? इंटरेस्ट ऑन लोन, तो बैट का जो इंटरेस्ट ऑन लोन बनता है वो दोनों, सॉरी दो बार लिख दिया, खाली बैट बैट हो गया, बॉल, हाँ जी बैट और बॉल दोनों, ठीक है जी। क्या क्या अमाउंट है चेक कीजिए, किसी ने निकाल रखा है तो बता दो यार, टाइम बचेगा थोड़ा। सही तो निकाल रखा है ना, सेवन टू डबल जीरो और छत्तीस सौ, कितना हो गया जी, दस हजार आठ सौ। देखो जी इतना खर्चा करना पड़ा बावजूद इतने लॉस के, ये लॉस था फिर भी इतना करना पड़ा, और अभी तो और करना पड़ेगा। टू रेंट, क्योंकि रेंट एक को ही देना है तो मैं सीधा नाम लिख देता हूं, टू रेंट टू कौन है, बॉल है बैट है, बैट, रेंट टू बैट कितना है जी, पांच हजार, साठ हजार हो जाएगा साल भर का, ठीक है जी। टोटल कितना हो गया जी, कुछ कमाया नहीं इतना खर्चा कर दिया, कितना हो गया जी, साठ सत्तर सिक्सटी नाइन एट हंड्रेड। कोई नहीं, गुस्सा क्यों हो रहे हो, seventy nine eight hundred, really sorry. चलिए जी seventy nine eight hundred, seventy nine eight hundred को अपन कुछ बच्चों ने क्या किया, यहीं पे लॉस को बांट दिया। नहीं करना बेटा ऐसा, आपको यहां क्या लिखना है, बाय नेट लॉस कितना, सेवन नाइन एट डबल जीरो। अब ये नेट लॉस को कहां लेकर जाएंगे, पीएनएल एप्रोप्रिएशन। अगर इसी अकाउंट का नाम मैं पीएनएल एप्रोप्रिएशन कर दूं, देखते जाओ, इरेज कर दूं ना ये सब तो समझ में आ रहा है ना। टू पीएनएल ब्रैकेट में क्या लेकर आए हैं, नेट लॉस कितना ये आ गया, और यहां पर by loss transferred to bat और बॉल। यहां पर अगर उनका रेशो दे रखा है तो रेशो में डिवाइड कर दीजिए, नहीं दे रखा तो इक्वली डिवाइड कर दीजिए। आया समझ में वर्षा, क्लियर है? दे रखा है तो बस हो जाएगा। हाँ, ठीक है, टू थ्री में आप कर सकते हो, डन है, करने की जरूरत तो नहीं है। चले आगे, चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए प्लीज। सिक्स और एट्थ हो गए, इसके बाद नाइन्थ करना है। हाँ चलिए जी नाइन्थ निकालिए, नाइन्थ पे आ जाइए फटाफट। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पढ़ू, ध्यान से सुनेगा क्या बोल रहा है question. Akhil, Sunil and Parvesh are partner sharing profits in the ratio of three to one. ठीक है जी, तीन पार्टनर्स है, रेशो दे रखा है थ्री टू वन। आगे बढ़ते हैं। Sunil had given loan to firm on first November 2022 of rupees four lakh. Four lakh rupees का लोन दिया है एक पार्टनर ने एक नवंबर को, तो इंटरेस्ट लगना कब से शुरू होगा, नवंबर से। नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, पांच महीने का, नॉट चार महीने। थर्टी नवंबर होता तो नवंबर काउंट नहीं होता बेटा, एक नवंबर है तो नवंबर भी काउंट करना है। Is that clear?
तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, पांच महीने का अपन को इंटरेस्ट पे करना है। आगे बढ़ते हैं। Interest was payable, sorry, interest payable was agreed at the rate of 12% per annum. अब तो उन्होंने अग्री कर रखा है, डीड में लिखा हुआ है 12%, तो बेटा डीड में लिखा हुआ है तो फिर तो अपन को कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं है। समझ में आया? जो डीड में लिखा है जैसा लिखा है कर दो, फाइनल है, क्लियर। तो जी 12% की रेट से इंटरेस्ट कैलकुलेट कर लेंगे पांच महीने का और दे देंगे। Interest was paid by cheque up to February, और कॉम्प्लेक्स कर दिया क्वेश्चन, क्या बोलते हैं, फरवरी तक का पे भी कर दिया है, ठीक है। तो हाँ, जहां तक का पे कर दिया है उसकी एंट्री टू बैंक या कैश से हो जाएगा, चेक से हो जाएगी, चेक से हुआ है तो टू बैंक हो जाएगा। और जो पे नहीं किया है वो हम उसके आउटस्टैंडिंग से, क्यों, उसका तो खाता चल रहा है ना, कैपिटल से काट लेंगे, पार्टनर के तो कैपिटल से काटा जा सकता है, क्लियर। मैं भी कोई दिक्कत नहीं जी, फटाफट आइए। चार लाख रुपए बारह परसेंट का हो गया जी रेट। हम क्या कैलकुलेट कर रहे हैं, interest on loan, interest on loan calculate कर रहे हैं। चार लाख बारह परसेंट का रेट, ये तो हो गया साल भर का। अब हमें करना है चार महीने का निकालना है और एक महीने का निकालना है। अरे रुको तो, ये चार महीने का निकालना है, जो दे दिया अमाउंट पता होना चाहिए ना। अगर आप पांच का निकाल भी लोगे तब भी आपको चार का अमाउंट तो निकालना पड़ेगा ना बेटा। इसलिए मैंने पहले ही कैलकुलेशन कैसे कर ली, चार का वो जो हमने पे कर दिया है, एक का वो जो भी आउटस्टैंडिंग है। I hope I am clear. Entry में दोनों अमाउंट्स की जरूरत पड़ेगी, ठीक है जी। तो बारह से बारह गया, दो जीरो से दो जीरो गई, फोर फोर जा sixteen, one two three, one two three, बारह से बारह गया, एक से तो कुछ है ही नहीं, यहां पर हो जाएगा बेटा फोर, चार हजार। समझ में आया कि नहीं आया? तो टोटल इंटरेस्ट बनता कितना है हमारा, बीस हजार। आइए जी एंट्री देखिए, जनरल एंट्री देखिए बेटा। इंटरेस्ट ऑन लोन फर्म को पे करना है कि फर्म को रिसीव करना है, टेल मी। पे करना है, खर्चा इनकम, खर्चे का नेचर डेबिट। अरे बोला करो साथ साथ, याद हो जाएंगी सब चीजें, ठीक है। खर्चे का नेचर डेबिट, तो बेटा interest on loan account debit कितना? हाँ खर्चा तो बीस किया है। अच्छा तुम्हें वो दो एंट्री बनानी है क्या, मार्च को अलग और इकतीस मार्च को अलग? ठीक है जी, कोई नहीं कोई नहीं, नहीं जी अब तो बोल दिया, अब वैसे ही बनवा देंगे। आओ जी, एक मार्च को पे किया ना हमने, ठीक है जी। एक मार्च को इंटरेस्ट ऑन लोन कितना हमारा ड्यू हो गया जी, सोलह हजार, और सोलह का सोलह अपन ने क्या कर दिया, टू, हाँ चेक से पे किया है तो बैंक होगा, कैश से भी पे करते तो कैश हो जाता, बट चेक से पे किया तो अपन बैंक लिखेंगे कितना, सोलह हजार। ये एंट्री होगी बेटा, ठीक है। और ध्यान रखना जो भी खर्चे हैं ना वो पीएनएल में शिफ्ट होते हैं, लेकिन कब, at the end of the year, thirty first March को। तो इसके बाद इसको तुरंत शिफ्ट करने की जरूरत नहीं है। अब आप इकतीस मार्च को, इकतीस मार्च को जो बचे हुए लोन की एंट्री है वो भी आप पहले कर सकते हो, फिर टोटल बाद में साथ साथ शिफ्ट कर देना, ठीक है ना, क्योंकि पीएनएल तो by the end of the year बनता है, हर महीने हर दिन पीएनएल नहीं बनता, ठीक है ना। साल के एंड में जब सारे लेजर्स क्लोज हो जाते हैं तब हम पीएनएल में शिफ्टिंग करते हैं। तो पीएनएल की जो भी शिफ्टिंग है वो कब होती है, इकतीस मार्च को, ठीक है जी। चलिए तो अब इकतीस मार्च को फिर से अपना खर्चा हो गया, interest on loan account debit, लेकिन दिस टाइम खर्चा जो है वो हमने पे नहीं किया है, तो आईओएल क्या हो जाएगा? इसको आउटस्टैंडिंग लिखना चाहो तो आउटस्टैंडिंग भी लिख सकते हो, वरना आप उसकी कैपिटल में भी ऐड कर सकते हो। आप अपनी बुक में देख लो कि क्या एंट्री फॉलो मेरे को जरा प्रैक्टिकल है, हाँ ठीक है, चलो फिर मैं जैसे बता रहा हूं वैसे कर लो। इंटरेस्ट ऑन लोन डेबिट, हमारा खर्चा तो ड्यू हो गया बेटा, खर्चा ड्यू हो गया कि नहीं हो गया, लेकिन हमने पे नहीं किया है, तो आप क्या कर सकते हो, इंटरेस्ट ऑन लोन आउटस्टैंडिंग या outstanding interest on loan, clear. और उसकी कैपिटल से भी काटा जा सकता है, ठीक है ना, सॉरी हाँ ऐड किया जा सकता है, ठीक है, दोनों ही तरीके ठीक है, लेकिन आप इंटरेस्ट ऑन लोन आउटस्टैंडिंग कर लो, बिकॉज इलेवेंथ में हम यही सीख कर आए हैं, जो जनरल एंट्री का प्रोसेस है वो यही है, ठीक है जी। कितना हो गया जी, चार हजार, ये एंट्रीज हो गई दोनों। और अब इन दोनों आईएल को जो साल भर के हमारे खर्चे हैं, साल का टोटल खर्चा कितना हो गया आईओएल के नाम से, बीस हजार, इसको कहां शिफ्ट करेंगे, पीएनएल के अंदर, और पीएनएल के अंदर शिफ्ट करेंगे तो पीएनएल क्या होगा, डेबिट टू आईओएल, कितने से, बीस और बीस। खत्म हो गया जी क्वेश्चन। बताइए कोई दिक्कत? पीएनएल और पीएनएल एप्रोप्रिएशन बना के दिखाऊं, जनरल एंट्री से बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया। हाँ इफ यू वांट, अगर कहोगे तो मैं पीएनएल पीएनएल एप्रोप्रिएशन बना दूंगा, लेकिन पिछले दो क्वेश्चन में हम वही कर रहे थे, इसलिए मैंने सोचा इस बार जनरल एंट्री कर दूं, ठीक है ना, दोनों एस्पेक्ट क्लियर हो जाएंगे। डन, इरेज कर दूं, नोटिंग वोटिंग की कोई जरूरत नहीं है, घर जाके खुद से करना। इसको नोट करके क्या करोगे, जो जो चीज समझ में आती जाए, जो आपके डाउट्स हैं घर जाके आपको खुद रिपीट करने हैं, दोबारा फिर से करना है क्वेश्चन, फिर से नहीं होगा तो फिर से क्लास में डाउट ले आना, कोई इशू नहीं है। डन, पर करना है खुद से। चलिए जी अगली एंट्री बताइए, अगला सॉरी क्वेश्चन बताइए। क्वेश्चन नाइन्थ के बाद ट्वेल्थ और फोर्टीन्थ, आपका तो फोर्टीन्थ है ना, ठीक है। ट्वेल्थ से पहले दर्श बेटा कोई नहीं है, कोई क्वेश्चन नहीं मिले, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, ठीक है। Partners in firm sharing profits and losses equally, capital ढाई लाख ईच, तीनों बेटा ढाई लाख ढाई लाख है कैपिटल, टू लाख फिफ्टी थाउजेंड है सभी के। आगे चलते हैं, Ankit and Bhanu gave loans of rupees ढाई lakh each to the firm, whereas Charu का लोन। ये क्वेश्चन बढ़िया है क्योंकि इसमें लोन देने का भी है और लोन लेने का काम भी है। चारू ने लोन लिया है और बाकी दो पार्टीज ने लोन दिया है, तो देखो दोनों ट्रांजेक्शन आ गई। अब डोंट गेट कंफ्यूज, जब लोन देता है इस वाली ट्रांजेक्शन के लिए एक्ट में छह परसेंट का इंटरेस्ट दिया हुआ है, ठीक है ना, जब पार्टनर फर्म लोन देता है। लेकिन अगर कभी भी कोई भी पार्टनर फर्म से लोन लेगा उसके लिए एक्ट में कुछ नहीं लिखा। हाँ आप डीड में जो लिख दोगे वो फाइनल हो जाएगा, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उस पर इंटरेस्ट लगता ही नहीं है, लेकिन उसके लिए एक्ट में कुछ नहीं लिखा हुआ, बस आपको इतनी बात ध्यान में रखनी है हमेशा। समझ में आ गया मैं क्या बोल रहा हूं? हाँ पक्का। और ये लोग जानबूझ के क्या करते हैं, कंफ्यूज करने के लिए ये चीज क्रिएट करते हैं, दोनों चीजें साथ में देंगे कि दो पार्ट लोन दिए हैं, एक ने लिया है, और बच्चे को जैसे ही लोन आता है दिमाग में उसका आता है यार six percent six percent six percent, ठीक है ना। तो ये चीज हमेशा ध्यान रख, ध्यान रखोगे तो क्वेश्चन खराब नहीं होगा। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। एक lakh from the firm on the same date. It was agreed among the partners that Charu will be charged interest at the rate of 6% per annum. के बीच में अग्री हो गया कि चारू से हमें कितना लेना है, इन्होंने अच्छा वाला कर दिया तो इजी कर दिया, ठीक है ना। नहीं देते तो ज्यादा चांसेस थे फंसने के कि बच्चा उधर भी छह लगाता इधर भी छह लगाता, बट ठीक है दैट्स फाइन, इजी कर दिया। आगे बढ़ते हैं। Interest from partners was paid on 10th April 2023। The firm closes its book on 31 March. Interest पे हुआ है, लेकिन पे हुआ है 10 अप्रैल, अगले साल 10 अप्रैल, यानी कि जब 31 को हम क्लोजिंग करेंगे तब तक तो कोई भी इंटरेस्ट पे नहीं हुआ ना, तो सारे के सारे इंटरेस्ट आउटस्टैंडिंग रहेंगे। Is that clear? Done. कर दें इसकी एंट्रीज। आ जाओ जी, इसकी हमें करनी है जर्नल एंट्रीज ही करनी है, ठीक है ना। Accounts तो मांगे ही नहीं है, जर्नल एंट्रीज करनी है। अच्छा, अमाउंट्स किसी ने निकाल रखे हैं इंटरेस्ट के कि मैं निकालूं? सारे निकाल रखे हैं तो तुम बता ही दोगे मुझे, ठीक है जी। अंकित, भानु और चारू। चलिए जी। अच्छा एक चीज और, जो लोन देने की एंट्री है वो भी आपको पता होनी चाहिए। कैपिटल इन्वेस्टमेंट की एंट्री तो बहुत सिंपल है, तीनों ने कितनी कैपिटल से बिजनेस, ढाई ढाई लाख है ना, तो उसकी मैं वैसे ही बता रहा हूं, ढाई ढाई पांच और ढाई साढ़े सात। कैपिटल इन्वेस्टमेंट की एंट्री क्या होगी बेटा? Bank account debit to A B C's capital. पूरा नाम मेरे को ध्यान नहीं इनका क्या था, लास्ट वाले का चारू याद है, भानु याद है, ए का क्या है, अखिल, अंकित, चलो जो भी है, एज कैपिटल बीज कैपिटल, तो यहां साढ़े सात लाख आ जाएगा, यहां ढाई लाख, ढाई लाख और ढाई लाख। समझ में आ गया? ये कैपिटल कंट्रीब्यूशन की एंट्री है जो कैपिटल लेकर आए हैं, ठीक है ना। इसके बाद इन्होंने क्या दिया फर्म को, लोन दिया। कितनी तारीख को बेटा, चेक करो, फर्स्ट अक्टूबर। तो फर्स्ट अक्टूबर को लोन की एंट्री भी होगी, वो भी मैं आपको बता देता हूं, सिलेबस में नहीं है बट ठीक है, स्टिल पता होना चाहिए, ठीक है ना। सुन लो, कभी पूछ ही लें एग्जाम में। तो bank account debit, bank account debit to, किसने किसने लोन दिया है, एज लोन अकाउंट आ जाएगा और बीज लोन अकाउंट आ जाएगा, ठीक है जी। इन दोनों तो लोन दिया है तो हमारे बैंक में पैसा आएगा। कितना दिया दोनों ने मिलाकर? मिलाकर ढाई लाख। अच्छा जी, तो टोटल पांच लाख रुपए आ गए हमारे पास, ढाई लाख इसका और ढाई लाख इसका, सॉर्टेड, डन है जी। और इसके बाद एक पार्टनर को हमने लोन दिया है तो यहां पर हो जाएगा सीज लोन अकाउंट डेबिट, इसको हमने लोन दिया है टू बैंक अकाउंट, क्लियर। कितना दिया इसको हमने, एक लाख दिया आई गेस, है ना, तो एक लाख और एक लाख, ये लोन देने की और लेने की एंट्रीज हो गई, डन, ये भी क्लियर है।